Tenth class chapter number ten था। तो इंट्रोडक्शन वीडियो में हमने डेफिनेशंस और एग्जांपल के बारे में बात की थी। तो एग्जांपल नंबर वन देखो, इसमें हम क्या करेंगे कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन, इन तीनों की बात करेंगे कि किसी मैट्रिक्स को ऐड, आ, दूसरी मैट्रिक्स के साथ ऐड करना या दूसरी के साथ सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं। तो देखो, ये हमें पता है कि इसमें कितनी रो है, थ्री रो और वन कॉलम है, ठीक है। इसमें भी कितनी है, थ्री रो और वन कॉलम है। पहली बात तो ये है कि ये पॉसिबल है कि हम इसको ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो वन प्लस टू कितना, one plus two three, two plus four six, three plus five eight, ठीक है। तो इस तरह हमने सिंपल मैट्रिक्स को मैट्रिक्स के साथ ऐड करना, ठीक है। दूसरी एक जैसे ये टू बाई टू की मैट्रिक्स देख लो, टू को किसके साथ ऐड करेंगे हम, थ्री के साथ, थ्री को किसके साथ ऐड करेंगे, फाइव के साथ, फाइव को फोर के साथ और फोर को सिक्स के साथ, ठीक है। तो डी पार्ट में देखो सब्ट्रैक्शन की बात किया, उसी तरह जैसे हमने ऐड किया उसी तरह पहले को पहले वाले ए वन वन को ए वन वन से क्या करना आपने, सब्ट्रैक्ट करना, टेन माइनस एट टू, तो सिक्स माइनस टू फोर, तो twelve minus three nine, eight minus four क्या आ जाएगा हमारा, फोर आ जाएगा। तो नीचे इन्होंने क्या किया एग्जाम्पल में टेन लिखा, यहाँ पर फोर सेट कर लेना आप, ठीक है। तो दो मैट्रिक्स को आपस में मल्टीप्लाई कैसे करते हैं वो देखो, जैसे आपको मैट्रिक्स दिया, ए मैट्रिक्स दिया one minus two three minus four, उसी तरह दूसरी मैट्रिक्स दी है थ्री फाइव सेवन एट। तो हमने क्या करना, ये फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो है, ये फर्स्ट कॉलम है, ये सेकंड कॉलम है, ठीक है। उसी तरह इसमें भी first row second row first row और first column and second column. तो आपने क्या करना, जो फर्स्ट रो है इसको क्या करना आपने, ये फर्स्ट वाले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना। तो पहला एलिमेंट देखो one into three, one into three कितना आ जाएगा आपका थ्री। दूसरी तरफ देखो टू को करना आपने सेवन के साथ, तो माइनस टू को सेवन के साथ करेंगे तो माइनस का फोर्टीन आ जाएगा। तब दोनों को आपने क्या करना ना ऐड, तो थ्री में से फोर्टीन गए तो माइनस का इलेवन आएगा। उसी तरह वन माइनस टू को दूसरे वाले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना फाइव और एट के साथ, one into five minus two into eight, one into five five होता है, minus two into eight minus का सिक्सटीन होता है, तो कितना बचा आपका माइनस इलेवन, ठीक है। उसी तरह दूसरे वाली रो को अब आपने इन दोनों कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना, थ्री को करोगे थ्री के साथ, फोर को करोगे सेवन के साथ, उसी तरह थ्री को करोगे फाइव के साथ, माइनस फोर को करोगे एट के साथ। तो इसी तरह आपका क्या है ना, एक मैट्रिक्स को दूसरी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको 150 पेज तक दिया था। तो ये एग्जांपल इसी तरह करनी, जैसे ऐड करना सब्ट्रैक्ट करना, बी मैट्रिक्स दिया सी मैट्रिक्स दिया, तो उन्होंने कहा find the matrix B minus C, तो क्या करोगे बी में से सी को माइनस कर दोगे, टू में से वन गए वन, माइनस थ्री और माइनस का साइन तो बीच है और इधर क्या माइनस थ्री, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus, minus three plus three zero. उसी तरह माइनस फोर और माइनस माइनस प्लस फोर कितना बन जाएगा ज़ीरो, फाइव माइनस फोर क्या आ जाएगा आपका वन आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आपने सॉल्व करना।